तो आगे के क्वेश्चन कर लेते हैं, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं क्वेश्चन नंबर एट। यहाँ पर लास्ट ईयर का mental maths quiz जो हुई थी Zonal level पर, उसके कुछ क्वेश्चन मैं आपको सोल्व करा रहा हूँ। मैं हूँ हरी सर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल CHALO KADAM BADHAYE। पसंद आए तो लाइक जरूर कर दिया करो बच्चों, इससे मेरे को मोटिवेशन मिलता है। ठीक है, आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो बच्चों यहाँ पर सिंप्लीफाई करना है, ठीक है, बहुत ही ईजी है। अब देखो यहाँ पर कंफ्यूज करने के लिए क्या किया हुआ है, पॉइंट के पीछे जीरो लगा हुई है, पॉइंट के पीछे जीरो लगा है, तो आप इस पॉइंट को हटा सकते हैं। ठीक है, अब नाइन का परफेक्ट स्क्वायर रूट क्या होता है बच्चों, थ्री प्लस का साइन, और यहाँ भी होगा थ्री, और दोनों को ऐड किया तो आ जाता है बच्चों सिक्स। हो गया आपका क्वेश्चन। तो ये थोड़ा कंफ्यूज करने के लिए कर देते हैं बच्चों, तो आपको कंफ्यूजन में नहीं आना है और सीखना है और दूसरों को जरूर बताना है। ठीक है, आइए नेक्स्ट कर लेते हैं। अब यहां पर बच्चों वन देखो लिखा है 1024 का स्क्वायर रूट माइनस 900 यहाँ स्क्वायर रूट, और ब्रैकेट के अंदर डाल के स्क्वायर लगा दिया है। आइए करना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले स्क्वायर रूट निकालना है आपको, तो 1024 का। तो शॉर्ट मेथड आपका यही होता है, अगर आपको नहीं मालूम, मालूम है तो डायरेक्ट लिख दीजिए, नहीं मालूम है पीछे से पेयर बनाइए। ठीक है, इस तरीके से। अब देखो यहाँ पर टेन तो परफेक्ट स्क्वायर नंबर नहीं है, तो इससे कम कितना होता है, क्योंकि डिवाइड डिवीजन मेथड से कर रहे हैं तो कम पे ही लेना होगा, तो वो होता है थ्री। ठीक है, यहाँ पर थ्री को अगर हम थ्री से मल्टीप्लाई करें, यानी थ्री के स्क्वायर से करें, तो कितना आएगा, नाइन आता है बच्चों। ठीक है, तो यहाँ पर बच गया वन, और यहाँ पे नेक्स्ट पेयर थ्री का डबल कर देना है। अब चले गए टू पे। ठीक है, तो थर्टी टू आ जाएगा बच्चों यहाँ पर, तो माइनस का साइन, और नाइन हंड्रेड का आपको मालूम ही है थर्टी आएगा। यहाँ पर ये दोनों के ऊपर, सॉरी यहाँ तो निकाल दिया, ये लगाना है मेरे को यहाँ पर स्क्वायर। ठीक है, ये गलती से हो गया था, ये लगाना। तो थर्टी टू में से माइनस थर्टी करते हैं तो टू, और यहाँ पर आ गया स्क्वायर, टू का स्क्वायर होता फोर, ये आपका आंसर बन जाएगा। नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट में क्या कहा है, देखो वैल्यू फाइंड आउट करनी है। देखो यहाँ पर लिखा क्यूब रूट थ्री लिखा है ना, क्यूब रूट होता है, तो क्यूब रूट में थ्री का पेयर बनाना है। ठीक है, तो आइए हम इसको थोड़ा और डिटेल से कर लेते हैं। यहाँ पर two into two, seven into seven into seven, ये आ गया, और सिक्स को लिखेंगे टू इंटू थ्री। ठीक है, इस तरीके से थ्री इंटू थ्री, ये टू थ्री तो यहाँ पे आ गए, सिक्स को हमने लिख दिया टू इंटू थ्री। तो क्यूब में <coughs> रूट में हमें क्या करना है, थ्री का ग्रुप बनाना है। तो एक तो ये बन गया ग्रुप, एक ये बन रहा है, और टू का भी बन रहा है इधर। ठीक है, तो इनमें से एक एक नंबर को आप लिख लीजिए इस तरीके से, और ये आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, थ्री सेवन जा कितना होता है बच्चों, ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन टू जा फोर्टी टू, तो फोर्टी टू आपका आंसर बन गया, ठीक है। आइए नेक्स्ट कर लेते हैं यहाँ पर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में देखो यहाँ पर कैलकुलेट द वैल्यू, वैल्यू को कैलकुलेट करना है। यहाँ फिर वो आ गया क्यूब रूट आ गया, तो हम क्या करते हैं देखो आपको क्या कर लेना है, फोर को टू से मल्टीप्लाई करना है, फोर टू जा एट और यहाँ पर एट थाउजेंड हो गया, ठीक है। आप जब माइंड में करेंगे तो इजी हो जाएगा। तो एट थाउजेंड है ना, एट थाउजेंड, तो एट इंटू वन थाउजेंड कर सकते हैं इसको। अब देखो बच्चों यहाँ पर एट का क्यूब रूट होता है टू इंटू और वन थाउजेंड का होता है टेन, ठीक है। जब आप इसके फैक्टर निकालेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा टेन इंटू टू, तो हो गया ट्वेंटी, ये आपका आंसर बन गया। वन थाउजेंड का निकालना हो तो इस तरीके से आप क्या करें, फैक्टर निकाले। <coughs> खांसी हो गई फिर भी मैं आप बच्चों के लिए करा रहा हूँ, ठीक है ना, तो लाइक जरूर कर देना। तो इस, इस प्रकार यहाँ पे फैक्टर निकालेंगे तो क्यूब में क्या करते हैं, थ्री का ग्रुप बना लेते हैं, ठीक है, उनमें से एक एक नंबर निकाल लेते हैं। आइए नेक्स्ट कर लेते हैं। यहाँ पर देखो बच्चों यहाँ पर अब यहाँ भी टू डिजिट के बाद डेसिमल है, इसमें भी टू डिजिट के बाद है, हटा दीजिए इनको, कंफ्यूज करने के लिए दे दिया है ज़्यादा में। तो वन सेवन टू एट हम इसको लिख सकते हैं इस फॉर्म में, ठीक है। तो वन का, तो वन का क्यूब रूट वन ही होता है। अब यहाँ पर ये कि, क्या होगा, तो इसके हम फैक्टर करेंगे, ठीक है, इस तरीके से। तो उसे कीजिए टू एट जा सिक्सटीन, ठीक है, टू एट जा सिक्सटीन। और वैसे शॉर्टकट तरीके से निकालें तो उससे भी हो जाए, आप तो एट क्लास में हैं। आइए मैं शॉर्टकट तरीके से मैं आपको बताता हूँ। तो शॉर्टकट तरीका ये होता है बच्चों, देखो वन सेवन टू एट, पीछे से हमने क्या किया, पीछे से थ्री का आपको ग्रुप लेना है और जो इसका यूनिट प्लेस होता है ना वो देखना है। ये होता है बच्चों टू का, और ये ठीक है, ये टू के क्यूब, क्यूब में आता ना एट, और तो किसी के में आएगा नहीं तो टू के में आएगा। तो ये, ये लास्ट वाला डिजिट देखना कि एट है, ये इसका जो क्यूब रूट होगा वो होता है टू, ठीक है। तो टू लिख दिया हमने, अब इस थ्री का काम खत्म। यहाँ पे वन है, वन का तो वन ही होता है, तो इसका आ जाएगा बच्चों ट्वेल्व, ट्वेल्व बन गया ना। यहाँ पर आगे कोई डिजिट होता तो फिर हम देख लेते, तो वन का तो क्यूब रूट वन ही होगा, तो ये ट्वेल्व आ गया, ये आपका आंसर बन गया। लास्ट क्वेश्चन, अब बच्चों देखो हमें निकालनी है एक्स की वैल्यू। अब सेवन हंड्रेड फोर्टी थ्री लिखा हुआ है, अगर हम सेवन हंड्रेड फोर्टी थ्री के क्या करें फैक्टर करें तो बच्चों सेवन की पावर थ्री में आएगा, ठीक है, और यहाँ पर एक्स और इक्वल फोर्टी नाइन के भी कर दीजिए, सेवन की पावर टू आ गया, ठीक है, इस तरीके से। अब एक पावर इनसाइड है, एक पावर आउटसाइड है, ठीक है, तो मल्टीप्लाई कर देते हैं। अब आपको जो देखने वाली बात है वो है कि यहाँ पर बेस इक्वल आ रहे हैं, बेस क्या आ रहे हैं, इक्वल आ रहे हैं, तो उनमें से अब जब बेस इक्वल है तो आपको, आपका क्या करना है कि इसका मतलब इनकी पावर भी इक्वल होगी, इनकी पावर को इक्वल कर देना है थ्री एक्स, तो थ्री एक्स इक्वल टू इस तरीके से। अब एक्स की वैल्यू निकाल लीजिए, तो x इक्वल टू और थ्री इधर मल्टीप्लाई की फॉर्म में है, इधर आकर ये डिवाइड की फॉर्म में आ जाएगा इस तरीके से। ये आपका आंसर आ गया। ठीक है बच्चों, तो ये पार्ट भी आपका सोल्व हो गया है। आपको ये पार्ट कैसा लगा मुझे जरूर बताएं और इसमें से सीखकर दूसरों को जरूर सिखाना है। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए प्रैक्टिस करते रहिए। Thanks for watching this video.